Hello दोस्तों आपका Curiosity Maker में स्वागत है मैं हूँ सत्यमकाराव और आज मैं आपको इस वीडियो के द्वारा बताऊंगा कैसे आप सिंपल HTML कोडिंग से आपके वेब पेज में इमेज इंसर्ट कर सकते हैं So आईए देखते हैं Firstly आपको उपन करना है नोटपेड नोटपेड उपन होने के बाद हम जो पहला टेख यूज करते हैं वो है स्टेए दैन उसके बाद हैड दैन उसके बाद टाइडल So friends जो भी हाँ आपके वेब पेज़ के टाइडल देना जाते हैं वो आप टाइडल टेख के दो आदे से जाते हैं कर से हैं वे इसा में पेचे क्ता हैं पेचे क्ता हैं So, आपके दून में के लिए टींटें बाद करने हैं आपके दो स्थ्कता हैं आपके पेचे क् wystस्ट करने нек सके लिएक बादेक your हम चोने चोने था में यूज से तेख यूज उता है यूज वो टैग है इंजी टैग सरेंट्स इंजी टैग जो है वो इस्पेसिफाई करता है stml में image display करने के लिए then हम जो img tag में attribute यूज़ करेंगे वो है src so friends src जो tag है वो specify करता है image का location so अब मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप image की location stml coding में दे सकते है उसके लिए आपको वहाँ पे जाना पड़ेगा जहाँ पे आपकी image है जैसे मेरी image desktop पे है then मैं उसकी properties देखूँगा file का नाम देखूँगा जैसे इस file का नाम है lion face then मैं उसका type देखूँगा so इस file का type है .jpg .jpg then हम इस file की location copy करेंगे then हम notepad खोलेंगे और then src tag में उसको equal to दो cuts में आप उसकी image की location डाल सकते हैं then हमने देखा था उसकी property image की property में की वो किस type की file थी जैसे वो थी .jpg .jpg आपको आपकी file का type देखके यह insert करना है then आप दूसरे attribute image के use करके आपकी image की height और breadth manage कर सकते हैं जैसे height tag इससे आप image की height specify कर सकते हैं इसके आपको आपकी मर्जी का एक या फिर आपकी requirement के में आपको उसका number insert करना है जैसे मैंने इसमें 50% करा है then आप image की width specify कर सकते हैं जैसे मैंने यहाँ पे 40% specify करी है image की width then friends आपको body tag close करना है then आपको html tag close करना है friends image tag को close करने की कोई जरूत नहीं है क्योंकि image tag है जो है एक empty element है जिसमें only open tag होता है then हम इसको file पे जाके save as में save कर सकते हैं दोस्तों आपको याद रखना है कि आप जब save करें तो उसको html का extension जरूर डाले जैसे html का extension है .html और एक और important बात जहां पे आप आपका web page save कर रहे हैं वहीं पे आपको image भी रखनी है so ये आगया हमाय web page so हम open करेंगे इसको आप देख सकते हैं हमाय वे पेज पे एक image आ चुकी है so friends I hope आपको ये video मदद में आई हो so मुझे like करना न भूले thank you हमी पेज़ करना बो करें पेख सकते हैं हाओ रूल ंक उदो मोचे आपको और हो मुझे आपको मुझे सकते हैं